आजकल मेंबर्स की तरफ से सबसे कॉमन सवाल सुनने को मिलता है, क्या पाकिस्तान एक सेफ जगह है इन्वेस्टमेंट के लिए? नंबर वन, क्या पाकिस्तान में आने वाले दिनों में हालात स्टेबल हो जाएंगे, उनकी इन्वेस्टमेंट सेफ रहेंगी एज़ कंपेरिजन टू जिस मुल्क में भी रह रहे हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी? और थर्ड is कि पाकिस्तान में अभी जो इकोनॉमिक क्रंच चल रहा है क्या ये कंटिन्यू करेगा और या ये स्टेबल हो जाएगा? तो मैं इस क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश करूंगा। और इस हालात में आप लेट से इन्वेस्टमेंट करते हैं कहीं पे रियल एस्टेट में पाकिस्तान में, तो आपके लिए कौन से फिजिबिलिटीज़ के ऑप्शंस हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जी पाकिस्तान में इकोनॉमिक क्रंच चल रहा है, ये ओवरऑल मैं थोड़ा समराइज़ करने की कोशिश करता हूँ हुआ क्या रिसेंट डेज में। पाकिस्तान अच्छा खासा इकोनॉमिक स्टेबल था, फिर बीच में कुछ ऐसे मामलात हुए पाकिस्तान में कि पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट, सिटिंग गवर्नमेंट थी, यानी कि जो लास्ट गवर्नमेंट थी पाकिस्तान की, पी टी आई गवर्नमेंट, उनको जाना पड़ा, नेक्स्ट पी डी एम government आ गई और पाकिस्तान के में जो एक ज़्यादा इकोनॉमिक क्रंच था फेस करना पड़ा क्योंकि उनके पास कोई बैकअप प्लान नहीं था, कोई फॉरेन रिजर्व्स के बहुत बड़े एसेट्स नहीं थे, तो इसलिए पाकिस्तान में डिस्टेबिलिटी होगी और रुपी जो है वो अपने all time low two thirty eight rupees को हिट कर गया एज ऑफ टुडेज डेट। तो ये पाकिस्तान की लोएस्ट पोजीशन है इस वक्त, जब से पाकिस्तान बना है सेवेंटी फाइव ईयर्स में, तो पाकिस्तान अपने लोएस्ट पॉइंट पे अभी खड़ा हुआ है। जिस वक्त पाकिस्तान को अभी आप ये वीडियो देख रहे हैं तो पाकिस्तान में इकोनॉमिक हालात सबसे डीस्टेबल हालात कहे जाएँ खित्ते के, तो उस तरह कहलाते हैं। लेकिन इन हालात के बावजूद भी पा, क्या पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट सेफ ऑप्शन है या आपको पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कंसिडर करना चाहिए और आने वाले दिनों में आपको पाकिस्तान में क्या अच्छे प्रॉस्पेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, तो वो एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले जी पाकिस्तान में मैं चीज़ों को थोड़ा सा बैकग्राउंड से, टॉपिक से हट के थोड़ा सा चीज़ों को बैकग्राउंड में लेके जाता हूँ कि पाकिस्तान दुनिया की इकॉनमी के लिए क्यों ज़रूरी है और पाकिस्तान जहाँ पे ज्योग्राफिकली लोकेट करता है, पाकिस्तान ओवरऑल दुनिया में कितना इंपैक्ट रखता है। मैं आपको पूरा हिस्टोरिकल इवेंट्स के साथ कंपेयर करके बताऊंगा कि पाकिस्तान की क्यों इकॉनमी इंपॉर्टेंट है और पाकिस्तान हमेशा स्टेबल होने की पोजीशन में हमेशा रहता है, सब्जेक्ट टू सम सर्कमस्टांसेस। कुछ सर्कमस्टांसेस होते हैं जिसमें पाकिस्तान डिस्टेबल भी होता है, लेकिन पाकिस्तान हमेशा स्टेबल होने की पोजीशन में है क्योंकि पाकिस्तान ज्योग्राफिकली ऐसी जगह पे लोकेट करता है कि जहां से पाकिस्तान को दुनिया की कोई ताकत जो हटा नहीं सकती। रीज़न is कि पाकिस्तान जहां पे है, पाकिस्तान एक लैंडलॉक कंट्रीज़ के लिए एक फूड सप्लाई चेन के भी अहम किरदार अदा करता है। एज़ फॉर अफगानिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान जो स्तान कंट्रीज़ हैं, इन तमाम की जो लैंडलॉक होने की रीज़न है, पाकिस्तान उनको फूड सप्लाई के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन बनता है। तो ये ज्योग्राफिकली पाकिस्तान का इंपॉर्टेंट है। लेकिन इससे ही पहले कि पाकिस्तान में अभी जो हालात हैं और पाकिस्तान दुनिया से जो पीछे चल रहा है, इन चीज़ों को स्टेबल होने में क्या चीज़ लगेगी, तो मैं आपको ओवरऑल हिस्टोरिकली एस्पेक्ट से रिपीट करता हूँ कि चीज़ों को कैसे स्टेबल होने में किस तरह से लगेगा। एक वक्त था पाकिस्तान जब नाइनटीन फोर्टी सेवन में पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, ये तीन जो कंट्रीज थे, तब तो दो कंट्रीज थे, ईस्ट पाकिस्तान, वेस्ट पाकिस्तान एक ही था और इसके अलावा इंडिया था। जब सेपरेट हुए थे नाइनटीन फोर्टी सेवन में, तो उसके बाद इंडिया ने डे वन से वहाँ पे एक स्ट्रक्चर रहा, जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर था वो डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर था और वहाँ पे एक सिस्टम बन गया प्रॉपरली, एक रेवोल्यूशनाइज सिस्टम हो गया। तो वहाँ पे डिस्टेबल होने के chances as compare to Pakistan के कम होते हैं। पाकिस्तान में पावर में फ्लक्चुएशंस आती रही, पाकिस्तान डिस्टेबल होता रहा पास्ट में भी, और फिर नाइनटीन सेवेंटी वन में पाकिस्तान के दो टुकड़े भी हो गए। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इन अगर मैं इस खित्ते को मिलाऊं सिर्फ, तो इस खित्ते में जो आबादी का तनासुब है अराउंड एक सौ साठ करोड़ लोग हैं जो इस खित्ते में रहते हैं, यानी एक अरब साठ करोड़ लोग इस खित्ते में रहते हैं। तो इस लिहाज से पाकिस्तान ज्योग्राफिकली तो बेहतर है ही है बाकी मुल्कों से, लेकिन आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का तनासुब बहुत अच्छा है।
अब बात करते हैं जी, साथ वाले मुल्क बहुत अच्छे स्टेबल हो गए और पाकिस्तान अपनी जगह से हर रोज़ नीचे गिरता जा रहा है, उसकी कुछ रीजंस हैं। पाकिस्तान ने चीज़ों को अडॉप्ट करने में ना हमेशा थोड़ा सा टाइम लिया है। पाकिस्तान ने कोई भी डे वन से चीज़ों को अडॉप्ट नहीं किया। मैं एग्जांपल दूँ छोटी सी कि दुनिया जब रेवोल्यूशनाइज हो रही थी, दुनिया में हर सदी में आने वाले, हर जो सदी आती है नहीं, जैसे इक्कीसवीं सदी में बैठे हैं दो हज़ार बाईस में, इस तरह पास्ट में दुनिया में हर एक टाइम के साथ उन्होंने अपने आप को रेवोल्यूशनाइज किया है। फॉर एग्जांपल, जब इक्कीसवीं सदी का आगाज़ होने वाला था दस साल पहले, इंडिया में तकरीबन नाइनटीन नाइंटी वन में उन्होंने इंटरनेट अडॉप्ट कर लिया। आज आपको दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी, जितनी कंपनीज उठा लें वहाँ पे आपको इंडियन मिलते हैं। रीज़न क्या है? क्योंकि यूरोप वाली साइड पे, वेस्ट वाली साइड पे, अमेरिका वाली साइड पे पॉपुलेशन का फुकदान है, वहाँ पे आबादी कम है, इवन दो वो डेवलप कंट्रीज हैं, लेकिन इंडिया के पास आबादी ज़्यादा है, इंडिया नॉन डेवलप था। तो जैसे ही वहाँ पे इंटरनेट आया नाइनटीन नाइंटी वन में, लोगों ने अपने आप को इंटरनेट के साथ अटैच किया और करते करते ग्लोबल विलेज में वो पार्टिसिपेट करने लगे और इंडिया की इकॉनमी में बहुत बड़ा रोल जो है उन लोगों का आ गया जिन लोगों ने ओवरसीज़ जाके, जैसे इंडिया में कहा जाता है एन आर आई, ओवरसीज़ जाके उन्होंने अपने मुल्क के साथ एक प्रॉपरली एक सेटअप उन्होंने मेंटेन रखा और उनकी आज इकॉनमी जो है वो दुनिया की इंतहाई स्टेबल इकॉनमीज में से कहलाती है। इंडिया जो है दुनिया में स्टेबल इकॉनमी आज की डेट में है। On the other side, contrary side, Pakistan में पाकिस्तान में जो भी हालात हुए, नाइनटीन सेवेंटी वन में war, nineteen sixty five war, ninety nine में वॉर और बीच में जो अफगान ऑपरेशन, उसके बाद सोवियत वॉर, हमने पाकिस्तान में जितने टिपिकल हालात देखे हैं, लेकिन फिर भी हम इंडिया से ज़्यादा से ज़्यादा दस साल पीछे हैं। इंडिया में नाइनटीन नाइंटी वन में इंटरनेट आया, पाकिस्तान में दो हज़ार चार में इंटरनेट आया। तो पाकिस्तान में जो नई जनरेशन है, जो पाकिस्तान की यूथ है, जो सिक्सटी फाइव परसेंट पॉपुलेशन है, उसको एक्सेल करने के लिए जो ऑप्शंस मिलना स्टार्ट हुए टू थाउजेंड फोर फाइव के बाद स्टार्ट हुए। यानी पाकिस्तान दुनिया से कनेक्ट होना टू थाउजेंड फोर फाइव के बाद स्टार्ट हुआ। दुनिया में सबसे ज़्यादा जो इंसान के पास कैपिटल रिजर्व होता है वो होता है ह्यूमन कैपिटल। फॉर एग्जाम्पल मैं ऐसे कहता हूँ कि पाकिस्तान की आबादी है बाईस करोड़ अस्सी लाख ऑफिशियल आबादी, अनऑफिशियल आबादी तकरीबन पच्चीस करोड़। पच्चीस करोड़ लोग पाकिस्तान में कितना कमाते हैं साल का? तकरीबन बीस अरब डॉलर। यानी पूरी पाकिस्तान की आबादी जो टोटल मिल के कमाती है तकरीबन बीस अरब डॉलर बनता है। पाकिस्तान के जो ओवरसीज पाकिस्तानी है वो कितना कमाते हैं? नाइन मिलियन पाकिस्तानी है, नाइन मिलियन तकरीबन थर्टी बिलियन डॉलर पाकिस्तान में रेमिटेंसेस भेजते हैं। यानी वो जिस मुल्क में भी रहते हैं वहाँ पे अपना रहन सहन खर्चे वगैरह सब कुछ पूरे करने के बाद जो रिजर्व कैश पाकिस्तान भेजते हैं वो थर्टी बिलियन डॉलर है। तो ये ह्यूमन कैपिटल की एग्जांपल होती है कि ह्यूमन कैपिटल जो इटसेल्फ है, फॉर एग्जांपल आप बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो बिजनेस एक कैपिटल है, कैपिटल वेंचर है, लेकिन अगर let's say आपका ह्यूमन कैपिटल है तो वही एक ह्यूमन मल्टीपल पचास बिजनेस भी स्टार्ट कर सकता है। तो ये ह्यूमन कैपिटल की वर्थ होती है। तो पाकिस्तान दुनिया का सातवां बड़ा ह्यूमन कैपिटल है, तो पाकिस्तान के बाकी मुल्कों के कंपेरिजन में डिफॉल्ट करने के चांसेस कम हैं। पाकिस्तान की कंपैरिजन करते हैं श्रीलंका से। श्रीलंका की आबादी कितनी है? दो करोड़। और श्रीलंका एक जजीरा है, एक आइलैंड है। श्रीलंका कोई ऐसा कंट्री नहीं है जो ज्योग्राफिकली जिस पे दुनिया डिपेंड करती हो। पाकिस्तान पे दुनिया डिपेंड करती है। कैसे? आप देख लें, पहले पास में हिस्ट्री में देख लें, नाइनटीन सेवेंटी नाइन से नाइनटीन एटी नाइन में अमेरिका को पाकिस्तान की इतनी ज़रूरत थी जैसे प्यासे को पानी की ज़रूरत होती है। क्यों? सोवियत वॉर को जब एक यू एस एस आर का एक रजीम चल रहा था, यानी रशिया में एक प्रॉपरली स्टेट कम्बिनेशन था, अफगानिस्तान के थ्रू एंटर होने के लिए सोवियत वॉर में पाकिस्तान की ज़रूरत पड़ी। नाइनटीन सेवेंटी नाइन से नाइनटीन एटी नाइन तक पाकिस्तान अमेरिका के लिए एक प्यासे के लिए जिस तरह पानी की अहमियत होती है, पाकिस्तान की अहमियत उस तरह से थी। ये पाकिस्तान की ज्योग्राफिकल अहमियत है। दो हज़ार एक में जब मुशर्रफ दौर में जब नाइन इलेवन हुआ, नाइन इलेवन के बाद जब world war sorry world war नहीं, जब अफगानिस्तान वॉर स्टार्ट हुई तो अफगानिस्तान वॉर में फिर अमेरिका को जरूरत पड़ी पाकिस्तान की। आज भी पाकिस्तान जो है दुनिया में उतना ही ज्योग्राफिकली इंपॉर्टेंट है। बेशक हमने उस वॉर में बहुत ज़्यादा नुकसान किया, लेकिन फिर भी जिस तरह एक प्यासे को पानी चाहिए होता है, इस तरह पाकिस्तान की ज्योग्राफिकल इंपॉर्टेंस है कि अमेरिका को पाकिस्तान की, अमेरिका सुपर पावर मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ अमेरिका अमेरिका क्योंकि अमेरिका एक सुपर पावर है जिसकी वजह से दुनिया पूरी में बिजनेस और बाकी तमाम चीज़ें, कमोडिटीज़, हर चीज़ की मैटर करता है कि इकॉनमीज़ के लिहाज से अमेरिका कहाँ स्टैंड करता है। तो उस लिहाज से मैं अमेरिका की एग्जाम्पल दे रहा हूँ। उसके बाद हम ट्वेंटी ट्वेंटी टू में आ जाते हैं। आज के दौर में देखें तो आज एक दुनिया में सबसे क्रिटिकल टॉपिक जो है वो ये है कि दुनिया में ब्लॉक शिफ्ट हो रहे हैं। ब्लॉक शिफ्ट होने से मुराद है कि पाकिस्तान जिस तरह इकोनॉमिक हालात से गुजरा है, तो पाकिस्तान ने इवन दो इमरान खान की जब गवर्नमेंट गई थी तो एक ही बात करते हैं कि regime change, regime change, regime change, ये सारी बातें एक तरफ, सारी डिस्कशन एक तरफ, लेकिन पाकिस्तान में जो गवर्नमेंट स्टेबल होगी, जब भी कोई गवर्नमेंट स्टेबल होगी वो डेफिनेटली चाइना की तरफ देखेगी, क्योंकि China is next super power definitely. और न्यू ब्लॉक्स की शिफ्टिंग के बाद आज की डेट में पाकिस्तान चाइना के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना अमेरिका के लिए इंपॉर्टेंट था पास्ट में। मैंने आपको दो एग्जांपल्स दी हैं, सोवियत वॉर की नाइनटीन सेवेंटी नाइन से नाइनटीन एटी नाइन की, और उसके बाद मैंने अफगान वॉर की आपको एग्जांपल दी है two thousand one to two thousand twenty कर लें, ट्वेंटी ट्वेंटी टू कर लें, बल्कि इक्कीस साल अमेरिका को पाकिस्तान की जरूरत रही। तो अब तीसरी चीज़ जो तीसरी जंग होने लगी है वो ताइवान और चाइना के दरमियान में आप कंफ्लिक्ट देखते होंगे अगर आप इंटरनेशनल स्टडीज़ करें मैगजीन वगैरह की, तो उनमें सबसे ज़्यादा आप अगले चंद दिनों में देखेंगे या चंद हफ्तों में अगर कोई मसला ख़राब होता है चाइना का ताइवान के साथ, ताइवान एक प्रोविंस था जो चाइना से सेपरेट हो गया और चाइना ने उसको स्टिल कभी इसको नहीं किया था। नाइनटीन नाइंटी सिक्स की बात है गेस कि जब बिल क्लिंटन गवर्नमेंट थी तो चाइना ने कोशिश की थी इसको ताइवान को ओवरटेक कर ले, बट अमेरिका ने अपना इतना बड़ा नेवल फ्लैगशिप भेजा था कि चाइना को बैकआउट करना पड़ा था। लेकिन अब ट्वेंटी ट्वेंटी टू में ताइवान के अंदर डेली बेस पे चाइना की जो फ्लाइट्स होती हैं, यानी कि जो उनके फाइटर पायलट्स हैं, डेली बेस पे ताइवान की जो हदूद है उसको क्रॉस करते हैं, उसको फ्लाइट करते हैं। अमेरिका आज इस पोजीशन में नहीं है कि चाइना को रोक सके, क्योंकि चाइना आज अमेरिका से बड़ी नेवल सुपर पावर है। आज चाइना दुनिया में दूसरी बड़ी इकॉनमी है आफ्टर अमेरिका। तो अमेरिका इस पोजीशन में नहीं है कि चाइना से टसल ले और चाइना से टसल लेने के साथ साथ वो ओवरऑल पूरी दुनिया में वर्ल्ड वॉर थ्री स्टार्ट करे। आज जो चाइना है वो पाकिस्तान का नेक्स्ट, आप कह लें कि पाकिस्तान का नेक्स्ट हलीफ हलीफ है, जिन्होंने पाकिस्तान को फ्यूचर में जाके साथ लेके चलना है। तो न्यू ब्लॉक्स जो बन रहे हैं उसे पाकिस्तान चाइना के साथ स्टैंड करता है। अब एग्जाम्पल के तौर पे रेड सी के अंदर जहाँ पे ताइवान स्ट्रेट है, उसके अलावा आपकी मलाका स्ट्रेट है जहाँ से पूरी दुनिया की थर्टी फोर ट्रिलियन डॉलर की ट्रेड पर एनम होती है, एक साल की trade thirty four trillion dollar. अब मैं इसको पाकिस्तानी रुपीज़ में कन्वर्ट करूँ तो शायद नंबर्स खत्म हो जाएं, इतनी बड़े नंबर की बात कर रहा हूँ। थर्टी फोर बिलियन डॉलर की ट्रेड जिस रूट से, trillion dollar sorry thirty four trillion थर्टी फोर ट्रिलियन डॉलर आप कह लें कि मल्टीप्लाई कर लें तो आप गूगल से नंबर निकाल लें, बहुत बड़ा नंबर होता है। अब उस ट्रेड के लिए भी चाइना को एंड ऑफ the day एक तरफ तो इंडिया के साथ उसकी हरीफ गलवान वैली के वाक़या के बाद इंडिया के साथ उनकी टसल जो है वो बहुत ज़्यादा अरूज पे पहुंच गई है। दूसरी साइड पे जापान फॉल करता है चाइना के, जो अमेरिका का वैसे अलाय है, after the world war two America की रिस्पॉन्सिबिलिटी है जापान को डिफेंड करना। और तीसरी साइड है पाकिस्तान का। अब इन एनी केस चाइना को पाकिस्तान की ज़रूरत है और अमेरिका को पाकिस्तान की ज़रूरत है। तो जियोग्राफिकली पाकिस्तान ऐसी जगह पे लोकेट करता है कि पाकिस्तान जिस तरह भी चाहेगा, पाकिस्तान कभी भी पाकिस्तान दुनिया के ख़ित्ते से डिफ़ॉल्ट नहीं हो सकता, नक्शे से ख़त्म नहीं हो सकता। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आप सोचेंगे पाकिस्तान ख़त्म हो गया, ऐसा कुछ हो गया, ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? पहली एग्जाम्पल कि पाकिस्तान के पास पच्चीस करोड़ का ह्यूमन कैपिटल है। दूसरी बड़ी एग्जाम्पल, पाकिस्तान जियोग्राफिकल ऐसी जगह पे लोकेट करता है कि पाकिस्तान दुनिया चाहे या ना चाहे दुनिया की ज़रूरत है। पास्ट में एग्जांपल दी, पिछले पाकिस्तान के पचहत्तर सालों में दो दफ़ा अमेरिका की ज़रूरत पड़ी, तकरीबन अराउंड तीस से पैंतीस साल के लिए। पाकिस्तान की ज़रूरत ऐसे पड़ी जैसे प्यासे को पानी की पड़ती है। और आज की डेट में पाकिस्तान की ज़रूरत चाइना को भी है और पाकिस्तान की ज़रूरत अमेरिका को भी है। तो ये पाकिस्तान की कलीदी हकीकत है, मुसम्ममा हकीकत है। इस बंदे को कोई, इस हकीकत को कोई बंदा दुनिया में डिनाई करने की पोजीशन में नहीं है। और ह्यूमन कैपिटल की मैं बात इसलिए कर रहा हूँ कि पाकिस्तान के जो नाइन मिलियन ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, अगर वो थर्टी बिलियन डॉलर कमा सकते हैं, और पाकिस्तान में ये सारी मैं जो चेंज बता रहा हूँ आपको, ये इंटरनेट आने के बाद टू थाउजेंड वन से टू थाउजेंड फोर से, जब पाकिस्तान में पहला टू जी लाइसेंस बिड हुआ था टू थाउजेंड फोर में, टेलीनॉर उसकी बिडिंग में पार्ट लिया था, टू थाउजेंड फोर से two thousand twenty two, that make sixteen to eighteen years, इस सालों में पाकिस्तान ने अपने आप को इस पोजीशन में पहुंचाया है। रेमिटेंसेस पाकिस्तान की थी तकरीबन टू बिलियन डॉलर, आज पाकिस्तान की तकरीबन थर्टी बिलियन डॉलर है। इमेजिन करें अगले दस सालों में ह्यूमन कैपिटल जो पाकिस्तान का ओवरसीज है नाइन मिलियन से मल्टीप्लाई बाय थ्री कर जाए, फोर कर जाए, तो थर्टी बिलियन डॉलर भी मल्टीप्लाई बाय थ्री या मल्टीप्लाई फोर कर लें तो पाकिस्तान डिफॉल्ट की पोजीशन में नहीं आ सकता। ये फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स हैं। और जब इंटरनेट की दौर आया पाकिस्तान में सिक्सटी फाइव परसेंट आबादी, और दुनिया में यूरोप देख लें, जापान को देख लें, अमेरिका को देख लें कि वो आपको इन्वेस्टमेंट वीज़ा का ऑप्शन दे रहे हैं, क्योंकि ह्यूमन कैपिटल उनके पास कम है, उनके पास रिसोर्सेज हैं, पावर्स हैं, लेकिन उन रिसोर्सेज को चलाने के लिए इंसान नहीं है, लोग नहीं है, ह्यूमन कैपिटल नहीं है। पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया, इनका फ्यूचर क्यों अच्छा है कि पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश के पास ह्यूमन कैपिटल है। आप बांग्लादेश की एग्जांपल ले लें कि नाइनटीन सेवेंटी वन में सेपरेट हुआ, आज जी डी पी तकरीबन नाइन पॉइंट सिक्स की चल रही है। क्यों चल रही है? क्योंकि चीप लेबर है, टेक्सटाइल में बहुत ज़्यादा अच्छा एक्सपोर्ट में वो जा रहे हैं, तो इसलिए उनकी स्टेबल हुकूमत, स्टेबल होना सेंस बनती है। तो ये बातें आपको बताने का मकसद है कि पाकिस्तान कभी भी आपको ये यहाँ पे चेंज आना जो है ना वो इमिनेंट है कि आपने चेंज को कभी डिनाई नहीं कर सकते पाकिस्तान में। मैंने एग्जाम्पल दिया है कि अगर टू थाउजेंड फोर से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक, अभी लास्ट ईयर जो पाकिस्तान की सिर्फ I T export थी वो अराउंड थ्री बिलियन डॉलर थी, यानी कि लास्ट ईयर पाकिस्तान में लास्ट लास्ट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी में I think Imran Khan ने ये I T export वाला काम शुरू किया था। थ्री बिलियन डॉलर की पाकिस्तान की सिर्फ I T exports हो गई हैं। तो पाकिस्तान की इस हकीकत, मुसम्ममा हकीकत को दुनिया में कोई बंदा डिनाई करने की पोजीशन में नहीं है। और आने वाले दिनों में आप देखेंगे पाकिस्तान फिर से एक स्टेबल इकॉनमी बन जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान के पास हमेशा से एक बैकअप प्लान अपनी अल्लाह की कुदरत कह लें, कुछ भी कर लें कि पाकिस्तान के पास ज्योग्राफिकली ऐसी जगह की ज़रूरत, ऐसी जगह पे है जहाँ से दुनिया को पाकिस्तान की ज़रूरत है। अब कल मैंने ज़ौरी पर अटैक हुआ है, कोई बंदा इसको ऑन नहीं कर रहा, लेकिन एयर स्पेस उसमें पाकिस्तान की यूज़ हुई है। और अगले दिन I am F की बात आ गई है कि I am Pakistan ने I am F की तमाम शराइत पूरी कर दी हैं। तो पाकिस्तान की ज्योग्राफिकल इंपॉर्टेंस की अहमियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि पाकिस्तान को लोग कहते हैं डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, और साथ आप I am F statement देख लें कि पाकिस्तान ने तमाम इकोनॉमिक कंडीशंस पूरी कर दी हैं और अगले चंद दिनों के अंदर अंदर पाकिस्तान का जो बेल आउट पैकेज है one point two billion dollar का, वो भी आउट हो जाएगा। तो ये है पाकिस्तान। तो आप लोगों को पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करते हुए कभी भी बेफिक्र रहना, मतलब फिक्रमंद नहीं होना चाहिए कि पाकिस्तान इंतहाई एक सेफ जगह है और पाकिस्तान जो है यहाँ पे इसने फ्यूचर में ग्रो करना ही करना है। आप इस चीज़ को नहीं टाल सकते क्योंकि पाकिस्तान के पास ह्यूमन कैपिटल है जो मुल्क से चौदह साल के अंदर अंदर सोलह साल के अंदर जो दो हज़ार चार से लेकर ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक सिर्फ thirty billion dollar overseas Pakistani जो बाहर जाके पाकिस्तान से कनेक्टिविटी के साथ भेज सकते हैं। इमेजिन करें कि आने वाले दिनों में जब पाकिस्तान का ह्यूमन कैपिटल आने वाले दिनों में बढ़ के तीस पैंतीस पर चालीस करोड़ हो जाएगा तो उसके बाद पाकिस्तान की क्या हकीकत होगी। So this was it one day. अगर आपको आ, किसी भी सोसाइटी में पाकिस्तान में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।